तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. सबसे पहले गाइस हम लोग अपनी बातों को शुरू करेंगे the shield से। तो भाई 10 साल पूरे हो चुके हैं शील्ड के ब्रेकअप को। 10 साल समझ रहे हो भाई, एक डेकेड हो चुका है पूरा। 2 जून 2014 को भाई हुआ था अर्थक्वेक, जब WWE के अंदर शील्ड का ब्रेकअप हुआ था। किसी ने एक्सपेक्ट नहीं करा था, सेथ रॉलिंस ने टर्न करा Dean Ambrose and Roman Reigns पे, जिसका बदला रोमन रेंस आज तक लेते आए हैं। रेसलमेनिया 40 के अंदर हमने देखा कि रोमन रेंस उसी वजह से टाइटल भी हार गए। तो भाई इनकी स्टोरी 10 साल बाद भी कंटिन्यू हो रही है। एंड जरा देखो आपकी 10 साल में कितना कुछ बदल गया। सेथ रॉलिंस ने कितना इंप्रूव करा खुद में, सेथ रॉलिंस ने हाईएस्ट ऑफ सेंचुरी कंप्लीट करी, उसके बाद सेथ रॉलिंस कितना इंप्रूव करते गए, आगे बढ़ते गए। रोमन रेंस के अंदर देखो कि आप कितनी इंप्रूवमेंट आई। डीन एम्ब्रोज अभी जॉन मॉक्सली के नाम से जाने जाते हैं। तो 10 साल कितना कुछ बदल देता है वो आप सब जानते होगे, देख ही सकते हो, सब आपके सामने है प्रूफ। तो भाई एक डेकेड कंप्लीट हो चुके हैं आज। एंड जिन लोगों ने लाइव देखा था वो उन लोगों को भी समझ आ रहा होगा कि भाई 10 साल बीत गए इस चीज़ को। ऐसा अगर तुमने लाइव देखा था भाई तो सही बताना, तुम्हें ऐसा नहीं लग रहा कि तुम्हारी एज हो गई है, तुम बूढ़े हो गए? Because 10 साल इतने फास्ट निकले हैं, पूछे मत। मुझे तो अभी भी लगता है कि रेसलमेनिया 31 तो यार अभी 5-6 साल पहले था, लेकिन उस चीज़ को 9 साल हो गए। तो कमाल की बात है, टाइम मशीन में बैठ के हम सब आगे बढ़ते हुए 10 साल हो चुके हैं भाई, एक डेकेड पूरा हो चुका है शील्ड के ब्रेकअप को। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Solo Sikoa को लेकर। भाई अगर आप इंटरनेट पे होगे तो आपको मालूम होगा कि आए दिन Solo Sikoa की इतनी बेइज्जती होती है, इतनी बेइज्जती होती है कि पूछो मत। क्यों होती है? उनके गियर की वजह से। लोग उनको सूट में पसंद ही नहीं कर रहे हैं। जो Solo Sikoa सूट वगैरह पहन कर आ रहे हैं उसमें पसंद ही नहीं कर रहे हैं। पता नहीं लोग अपने अपने रीजन से, कोई कह रहा है कि भाई इसमें तो सूट ही नहीं कर रहा है, इसका ऑरा ही जीरो लग रहा है, तो कुछ कह रहे हैं भाई इसकी हाइट कम है या फिर इसका पेट ज़्यादा है तो ये अजीब सा लग रहा है, ढोल लग रहा है, तो अच्छा नहीं लग रहा है। ये अलग अलग रीजन है लोगों के। लेकिन अभी भाई इनका फोटो शूट हुआ है, मैं आपको वो दिखा देता हूँ, आप लोग देख सकते हो कि फोटो अपनी स्क्रीन के ऊपर Solo Sikoa ने एक प्रॉपर फोटो शूट करा है सूट वगैरह के अंदर। एंड अभी आप रेट करके बताओ कि 10 में से कितना सूट कर रहा है इन पे ये सूट। रोमन रेंस पे तो बहुत करता था because वो ऑरा रोमन रेंस के अंदर दिखता था, लेकिन लोगों का कहना है कि सोलो के अंदर से वो ऑरा मिसिंग है। अब मैं इतना ज़्यादा भाई देखो समझ नहीं सकता इस चीज़ को कि लोग किस चीज़ से क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं। मेरे हिसाब से ठीक है भाई, अगर देखते रहोगे देखते रहोगे तो आदत बन जाएगी। अब इतना ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करके कोई फ़ायदा नहीं है। जो चीज़ आपको हर हफ्ते देखनी है फिर उसको क्रिटिसाइज़ मत ही करो, एक्स्ट्रा तो मत ही करो। एंड ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है भाई जो कि उतनी ज़्यादा मैटर करती है, मैटर करती है स्टोरी जो कि अच्छी ही जा रही है मेरे अकॉर्डिंग। तो अभी के हिसाब से Solo Sikoa की ये फोटो शूट के बाद लोगों ने थोड़े से अपने ओपिनियंस चेंज करें, लेकिन स्टिल लोग कह रहे हैं कि भाई ये क्रिंज ही लग रहा है और ही नहीं है इसमें। क्या सोचते हो आप इसके बारे में? अगर ऐसा सही में है तो क्या आपको लगता है कि Solo Sikoa को अपना गियर ये चेंज करना चाहिए, फॉर्मल गियर? कमेंट करके आप लोग चाहो तो बता सकते हो। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि rey mysterio को लेकर। तो भाई rey mysterio ने डिमांड करा है WWE से कि वो लोग मैक्सिको में एक PLE लेकर आए, मैक्सिको के अंदर एक पे पर व्यू करना चाहिए WWE को, ऐसा कुछ कहा है Rey Mysterio the legend of 619 ने। आप लोग देख सकते हो कि भाई अपनी स्क्रीन के ऊपर ब्लीचर रिपोर्ट के साथ बात करते हुए Rey Mysterio hopes that Mexico hosts a WWE PLE within the next three years. Rey Mysterio का कहना है कि अगले तीन साल में काश मेक्सिको को एक WWE PLE मिल जाए। अब क्या तीन साल में rey mysterio रिटायर हो जाएंगे? Because तीन साल का टाइम फ्रेम इन्होंने क्यों दिया, ये सोचने वाली बात है। मुझे तो ऐसा ही लगता है। अभी के हिसाब से मेक्सिको में WWE रिसेंटली गई थी सुपर शो लेके, लाइव इवेंट्स लेके, लेकिन PLE I don't think कभी मेक्सिको में हुआ है। सैंटोस एस्कोबार ने भी इससे पहले डिमांड करा PLE के लिए, तो आगे जाएगी WWE for sure. Triple H ने भाई प्रेस इवेंट्स के अंदर कई बार कह रखा है कि हमें जहां से बुलावा आएगा वहां जाने की कोशिश करेंगे, हम लोग पहले क्रेज देखेंगे एंड अगर हमें क्रेज दिखेगा तो then yes. And I think Mexico वाले जो लाइव इवेंट्स हुए थे वो काफ़ी सक्सेसफुल रहे थे WWE के लिए, तो एक PLE भी दूर नहीं है। एंड अब तो भाई rey mysterio एक लेजेंड खुद डिमांड कर रहे हैं, तो then you know कि WWE किस डायरेक्शन में जाने वाली है। तो मेक्सिको को भी एक PLE मिलते हुए दिखेगा एंड इंटरनेशनल इवेंट्स का सिलसिला कंटिन्यू रहेगा। बहुत जगह WWE जा चुकी है भाई रिसेंट ईयर्स में, लाइक बहुत बॉर्डर्स इन्होंने क्रॉस कर लिए, यूके देख लो या फिर अभी मेक्सिको जाएंगे या फिर पोर्टोरिको गए, बहुत सारे नेम से जर्मनी जाएंगे। तो WWE ने बिल्कुल बाउंड्रीज क्रॉस करी है एंड अपनी लिमिटेशंस को क्रॉस करा है WWE ने, तो मेक्सिको भी दूर नहीं है। अभी के हिसाब से rey mysterio ने डिमांड करा है कि आप लोग चाहोगे मेक्सिको में इवेंट देखना, वैसे तो हमें तो टीवी पे ही देखना है तो ये सवाल थोड़ा इरेलीवेंट हो गया, लेकिन स्टिल आप लोग चाहो तो बता सकते हो कमेंट करके। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Saudi Arabia को लेके। तो भाई Saudi Arabia को आने वाले टाइम में बैकलैश मिल सकता है, बैकलैश PLE की बात कर रहा हूँ मैं। एंड अभी आपने सुना होगा रिसेंटली कि Saudi Arabia के साथ बहुत कुछ चल रहा है WWE का, आगे जाके WWE डील एक्सटेंड करने वाली है इनके साथ, एंड वो ब्लड मनी वाली डील, मैसिव मनी वाली डील जो इनको हर इवेंट के लिए पचास मिलियन डॉलर पे करती है, वो डील एक्सपैंड करने वाले हैं। साथ में ये भी है कि कुछ नई अनाउंसमेंट्स होने वाली हैं आने वाले कुछ दिनों में, तो बहुत कुछ चल रहा है। Saudi Arabia वालों ने डिमांड करा है कि आने वाले टाइम में उन्हें रेसलमेनिया रॉयल रंबल भी मिले उनकी कंट्री में, तो ये पॉसिबल भी है। लेकिन अभी के हिसाब से ज़ेरो न्यूज़ का कहना है कि Saudi is in talks for a WrestleMania Backlash event. WrestleMania Backlash मतलब वही बैकलैश जो कि हमारा पोर्टोरिको वगैरह में हुआ या फिर अभी फ्रांस में हुआ, तो बैकलैश भी जा सकता है सऊदी। साथ में ये भी बताया जा रहा है कि चांसेस काफ़ी हाई है कि रॉयल रंबल के नाम पे सऊदी वालों को ग्रेटेस्ट रॉयल रंबल मिले। हालांकि ये कुछ यूनिक नहीं होगा, पहले भी ग्रेटेस्ट रॉयल रंबल हो चुका है Saudi Arabia में, तो आखिर वो इस चीज़ की डिमांड फिर से क्यों करेंगे। लेकिन हाँ, अभी के हिसाब से लाइकली है, ये बताया कुछ जा रहा है ज़ेरो न्यूज़ की तरफ से कि सऊदी वालों को मिल सकता है ग्रेटेस्ट रॉयल रंबल, साथ में बैकलैश की भी डिमांड कर सकते हैं। तो बैकलैश तो देखो मुझे उससे कोई दिक्कत नहीं है, मेरे अकॉर्डिंग भाई रेसलमेनिया एंड अपना रॉयल रंबल वो नहीं जाना चाहिए सऊदी में, because I think वो परफेक्ट फिट है भाई यूएस के लिए। अगर यूके भी जा रहे हैं तो भी ठीक है काफ़ी हद तक, लेकिन सऊदी बिल्कुल नहीं भाई, बिल्कुल भी नहीं, वो नहीं होना चाहिए। तो अभी के हिसाब से बैकलैश एक्सपेक्टेड है कि आने वाले टाइम में सऊदी में जाते हुए देखने को आपको मिल सकता है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है Becky Lynch को लेके। Becky Lynch जो कि अब फ्री एजेंट बन चुकी हैं, WWE के साथ कॉन्ट्रैक्ट के अंदर नहीं है, वो वापस आ सकती है WWE के साथ डील के अंदर। लेकिन अभी इनको लेके क्या अपडेट है फाइटफुल की तरफ से मैं आपको वो बता देता हूँ। कहा जा रहा है WWE and those close to Becky Lynch are not expecting her to go anywhere else As things stand now, but are expecting major offers to come her way. Uh, उसके बाद कहते हैं industry sources have long expected her to get the largest contract offers of any women in wrestling history. ये बहुत मेजर अपडेट है। कहा जा रहा है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एंड जो Becky Lynch से क्लोज लोग हैं उनको लगता है कि Becky Lynch कहीं नहीं जा रही, वो डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर वापस आएंगी, लेकिन ये भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं साथ में कि Becky Lynch को बहुत मेजर ऑफर्स मिलने वाले हैं। इंडस्ट्री सोर्सेज का ऐसा क्लेम करना है कि Becky Lynch को लार्जेस्ट CONTRACT OFFER मिल सकता है, यानी कि जितनी भी विमेंस रेसलर्स रही हैं आज तक हिस्ट्री के अंदर, उनको जितने कॉन्ट्रैक्ट ऑफर्स मिले हैं उनमें से सबसे महंगा ऑफर Becky Lynch का हो सकता है। रिसेंट में मर्सिडीज मोने यानी कि साशा बैंक्स को शायद सबसे बिगेस्ट ऑफर, लार्जेस्ट ऑफर मिला था, लेकिन अभी Becky Lynch को मिल सकता है उससे भी बेटर ऑफर, ये कुछ बताया जा रहा है। लेकिन एंड ऑफ द डे वो डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर आएंगी, ये कुछ बताया जा रहा है। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में। तो क्या Jacob Fatu का टारगेट ऑलरेडी अनलॉक हो चुका है? क्या Jacob Fatu को ऑलरेडी पता है कि उन्हें किसको टारगेट करना है अपने डेब्यू के बाद? कौन है ये? तो भाई ये चांसेस हैं kevin owens के। kevin owens को मोस्ट लाइकली टारगेट करने वाले हैं Jacob Fatu अपने WWE debut के बाद। आप देख रहे हो कि back to back Paul Heyman समझाने की कोशिश कर रहे हैं kevin owens को कि भाई लेजिटिमेट तुमको समझा रहा हूँ, संभल जाओ, ये ब्लड लाइन जो है रियल थग से भरी हुई है, रियल विलन से भरी हुई है, एंड ये तुमको परेशान करके रख देंगे, कुछ ऐसी चीज़ें हो जाएगी जो कि तुमने एक्सपेक्ट भी नहीं करी होगी। लेकिन इनकी बातें मान नहीं रहे ना kevin owens, उन्हें लगता है कि पॉल हेमन हमेशा की तरह छल कर रहे हैं, लेकिन हमें पता है कि पॉल हेमन खुद कितने डिप्रेशन के अंदर जा रहे हैं, एंग्जाइटी में करेंटली इस ब्लड लाइन की वजह से। तो अभी के हिसाब से पॉल हेमन समझाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन स्टोरी के अंदर kevin owens इस चीज़ को समझेंगे नहीं, एंड नहीं समझेंगे तो kevin owens को इसका भुगतान भरना पड़ेगा। कौन भराएगा ये भुगतान? Jacob Fatu. एक्सपेक्टेड है कि Jacob Fatu आके सीधा पहले kevin owens पर अटैक करेंगे एंड then kevin owens को रियलाइज होगा कि अरे भाई ये तो सही में गुंडे हैं। तो ये कुछ बताया जा रहा है। पता नहीं भाई kevin owens कितने टाइम से फ्यूड कर रहे हैं ब्लड लाइन से, मतलब मानना पड़ेगा kevin owens भी ब्लड लाइन का एक मेंबर ही बन गया एक तरीके से, अगर आप देखो तो इतना लंबा फ्यूड चल रहा है इनका। फिलहाल गाइस बस इस वीडियो के लिए कुछ अपडेट्स थी। आई होप्स आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो। मेरे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसी डब्ल्यू डब्ल्यू की न्यूज़, रूमर, अपडेट सब कुछ सबसे पहले जानने को मिलती रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।